हेलो एवरीवन, नेक्स्ट टॉपिक देखो harmonic mean. Okay, harmonic mean है तो होता क्या है, देखो the harmonic mean of an item is x one x two, ठीक है। जैसे मान लो आपको एग्जाम दिया है x one x two dot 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 x n तक, ठीक है। आपको इसका Harmonic Mean निकालना, is define as H M harmonic mean equal to N upon one upon x one, one upon x two plus dot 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 one upon x n. ऐसे आप इसको Harmonic Mean इसका कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, एक एग्जांपल देखो, क्वेश्चन है the harmonic mean of 4 8 and 6, you have to find the harmonic mean of 4 8 and 6। Okay, option है 6.4, 6.7, 6.85 एंड 7.8। ओके, देखो इसको सॉल्व करने का तरीका यह है कि H M harmonic mean is equal to, okay, harmonic mean equal to N upon one upon x one plus one upon x two plus one upon x three. Okay, now where N, जो एन है ना, N equal to number of term, term, okay, that is x one x two and x three कितने हैं वो आपको बताया, बताएगा, ठीक है। चलो देखो इसमें देखो नंबर ऑफ टर्म कितने हैं, 1 2 3, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी 3। ओके, now 1 upon x one कितना है 4, तो 1 upon 4 plus 1 upon x two कितना है, देखो ए आपका वैल्यू एक्स वन है, ए एक्स टू हो जाएगा, ए एक्स थ्री हो जाएगा। ओके, एंड एन कितना हो जाएगा, एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी 3, तो 3 upon x one, one upon x one plus one upon x two कितना है 8 प्लस वन अपॉन एक्स थ्री कितना है 16। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, देखो 3 अपॉन, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा, देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो 1 अपॉन 4, 1 अपॉन 8 और 1 अपॉन 16। आप इसको सॉल्व करो, देखो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा 4 8 एंड 16 का एलसीएम कितना हो जाएगा, देखो 2, ठीक है, 2 टू जा 4, 4 टू जा 8 एंड 8 टू जा 16। नाउ 2 से करो 1 2 एंड 4, नाउ 2 से करो 2 1 1 एंड 2। ओके, अब किससे करोगे आप, 2 से करो तो 2 1 1 एंड 1, तो इसका फैक्टर कितना आ गया, देखो 2, देखो 2 into 2 into 2 into 2 into 1 equal to how much, 2 to जा 4, 2 जा 16, 2 टू जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, तो कोई तो इसका एलसीएम कितना आ गया 16, आप यहाँ 16 रख दो। ओके, नाउ अब इसको सॉल्व करने का तरीका होता है ऐड करने का, 1 है ना तो यहाँ 1 लिख दो, सिंपल इंटू, अब डिनोमिनेटर कितना है, फोर है ना। अब इसमें देखो फोर कहीं है, टू टू जा फोर है ना, देखो इससे आपको फोर मिल जा रहा है, तो इसको ख़त्म कर दो, कितना बचा, टू टू जा four into one that is four, तो आप फोर से मल्टीप्लाई कर दो, प्लस अब देखो न्यूमरेटर कितना है वन, तो हम वन लिखेंगे इंटू, अब इसमें ढूंढो एट कहाँ है, देखो two into two into two, इतना से एट मिल जाएगा ना, बचा कितना, टू वन जा टू, तो आप इससे मल्टीप्लाई कर दो, टू वन जा टू से, अब plus six one, okay denominator one into sixteen ढूंढो, देखो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन इंटू वन सिक्सटीन, ठीक है, तो कितना बचा सिक्सटीन, टोटल हो गया, बचा कितना वन बचा, ठीक है, तो वन इंटू वन, तो टोटल कितना आ जाएगा, देखो टोटल जब करो करोगे इसको फोर वन जा फोर अपॉन में क्या है सिक्सटीन है, फोर वन जा फोर, टू वन जा टू एंड प्लस वन वन जा one, okay now four and two six and one seven, seven upon sixteen, okay इसका वैल्यू कितना आ जाएगा सेवन अपॉन सिक्सटीन, तो आप यहाँ इसकी वैल्यू कितनी भर दोगे सेवन अपॉन, देखो सेवन अपॉन सिक्सटीन आया ना, तो सेवन अपॉन सिक्सटीन, अब ये सिक्सटीन ऊपर आ जाएगा, ठीक है, तो देखो H M, H M is equal to three into sixteen upon seven, okay now जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा 6.85। Okay now this is your right answer. Okay thank you class.